मेरे पैरे देश्वासियों, इस बान हमारे देश में, खास कर उत्तर भारत में, खूब कडाके की सरदी पड़ी, इस सरदी में लोगों ने पहडों पर बर्फ बारी का मजा भी खूब लिया, जम्मू कश्मीर से कुछ ऐसी तस्विर आई, जिन्हों ने पूरे देश का मन महो लिया, सोशल मिडिया पर पूरी दुनिया का लोग इन तस्विरों को पसंद कर रहे हैं, बर्फ बारी की वजह से हमारी कश्मीर घाटी हर साल की तरह इस बार भी बहुत खुबसूरत हो गई है, बनिहाल से बड़गाम जाले वाली ट्रेन की वीडियो को भी लोग खास कर प कथाओं साल लग रहा है, कई लोग कह रहे हैं कि किसी विदेश की नहीं, बलकि अपने नहीं देश में कश्मीर की तश्विर हैं, एक सोशल मिडिया यूजर ने लिखा है कि स्वर्क इस से ज़्यादा खुबसर और क्या होगा, ये बात बिलकुल सही है, तभी तो कश्मीर क के सहर जाने का जरूर सोच रहे होंगे, मैं चाहूंगा आप खुद भी जाईए और अपने साथियों को भी ले जाईए, कश्मीर में बर्ब से ढके पहाड, प्राप्रतिक सौंदर के साथ साथ और भी बहुत कुद देखने जानने के लिए हैं, जैसे कि कश्मीर के सयदाब बात में बिंटर गेम्स आयोजित किये गए, इन गेम की थीम थी स्नो क्रिकेट, आप सोच रहे होंगे कि स्नो क्रिकेट तो ज़्यादा ही रुमान चक खेल होगा, अब बिलकुल सही सोच रहे हैं, कश्मीरी युवा बर्ब के बीच क्रिकेट को और भी अध्वुत बना दे इसके जरिये कश्मीर में ऐसे युवा खेलाडियों के तलाद भी होती हैं, जो आगे चलकर टीम इंडिया के तौर पर खेलेंगे, ये भी एक तरह से खेलों इंडिया मूवमेंन का ही विस्तार है, कश्मीर में युवाओं में खेलों को लेकर बहुत उत्सा बढ़ रहा है, आने वाले समय में इन में से कई हुआ, देश के लिए मिडल जितेंगे, तिरंगा लहराएंगे, मेरा आपको सुझा होगा कि अगली बार जब आप कश्मीर की यात्रा प्लान करें, तो इन तरह के आयोजरों को देखने के लिए भी समय निकालें, ये अनुभव आपकी यात गार बना देगे